Guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस वक्त क्या एनर्जीज है आपके पर्सन की चेक करने वाली हूँ मैं गाइस। सो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। So general collective timeless reading है जिसको सभी लोग देख सकते हैं। तो इस चैनल पर को आप सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन को इस चैनल पर प्रेस करके रखिएगा। अगर आप एक्स्ट्रा मैरिटल रीडिंग देखना चाहते हैं, one side single married reading देखना चाहते हैं, आपका कोई लव रिलेशनशिप है, क्योंकि इस चैनल पर ज़्यादातर मैं जो रीडिंग डालूंगी सिर्फ और सिर्फ एक्स्ट्रा मैरिटल रीडिंग डालूंगी। जिनका कोई वन साइड कनेक्शन है, one side single married relationship है, वो लोग इस चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि मैं अब इस चैनल पर इसी रीडिंग को डालूंगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही है मेरे पास वन साइड सिंगल मैरिड और एक्स्ट्रा मैरिटल रीडिंग के लिए। तो मैंने जो है वो ज़्यादातर इसी चैनल पर जो है वो यही रीडिंग जो है वो मैं डालूंगी। तो अगर आप इस रीडिंग को देखना चाहते हैं, डेली का अपडेट लेना चाहते हैं, Third party और एक्स्ट्रा मैरिटल या लव रिलेशनशिप, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो इस वक्त क्या एनर्जीज हैं देखते हैं। तो वेंट्स में एनर्जीज है, ठीक है। तो तो फिर आ, आपके जो पर्सन है इस वक्त की current energies जो मेरे को दिख रही है आपके पर्सन की, वो यहाँ पर तीन एनर्जीज आई हुई हैं और तीनों ही एनर्जीज वैंड अलग अलग आई हैं। एक वैंड्स में, कप्स में है और एक सूट्स में है। तो हालांकि इमोशनल तो आपके पर्सन दिख रहे हैं, ठीक है, जिनके साथ आपका रिश्ता है, ये पर्सन आपके लिए इमोशनल तो दिख रहे हैं, लेकिन साथ के साथ ये पर्सन चिंतित दिख रहे हैं। कुछ ऐसा इनकी जीवन में हो रहा है, कुछ ऐसा इस वक्त इनकी ज़िंदगी में हो रहा है जिसकी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा चिंतित हैं, ठीक है। और ये इमोशनल इसलिए हो रहे हैं, परेशान इसलिए हो रहे हैं, कप्स में जो एनर्जीज है वो इसलिए आई हुई है क्योंकि ये आपसे बात नहीं कर पा रहे हैं, या फिर आपके लिए जो भी इन्होंने स्टेप लिए थे, आपको लेकर जो भी इन्होंने कमिटमेंट दिए थे, उन कमिटमेंट को यहाँ पर अभी ये पूरा भी नहीं कर पा रहे हैं, ऐसा दिख रहा है। और तो और बल्कि आपके साथ इन्होंने बात करना भी तकरीबन तकरीबन बंद सा ही कर दिया है। मतलब बहुत ही कभी कभार इनसे आपकी बात हो जाती है, ज़्यादातर इनके और आपके बीच में नो कांटेक्ट ही रहता है ज़्यादातर। और अगर बात होती है तो नो क्लियरिटी, मतलब बस बात हो गई, तुम ठीक मैं ठीक, बस ये वाली बात, ना कोई कमिटमेंट पर बात, ना कोई रिलेशनशिप पर बात, ना कोई क्लियरिटी पर बात। तो ऐसा जो इस समय चल रहा है इनकी साइड से, उसमें ये दुखी दिख रहे हैं, कब्स में दिख रहे हैं और चिंतित दिख रहे हैं, ठीक है। हालांकि वेंट्स क्या कह रहा है, ये वाला कार्ड वेंट्स ये कह रहा है कि इसको, इस पर्सन को जो भी है ये पार्टनर आपके, इनको आपसे मोहब्बत है बहुत ज़्यादा, ठीक है। इनका आपके साथ मिलन बस एक अचानक से हुआ है और ऐसा लग रहा है एनर्जीज को देखकर क्लियर है कि इनके साथ आपका जन्म जन्मों का रिश्ता है, ठीक है। डिफरेंट साइड मैरिड आप हो सकते हो या फिर आपका वन साइड सिंगल मैरिड आप रिलेशनशिप में इसमें दिख रहे हो। सोशल मीडिया के थ्रू ज़्यादातर आप मिले हो, ज़्यादातर सोशल मीडिया ऐप के थ्रू आप मिले हो या फिर किसी मैरिज ऐप के थ्रू भी आप मिल सकते हो, ऐसा दिख रहा है, ठीक है। एज डिफरेंस आप में बहुत है, लॉन्ग डिस्टेंस भी आपके बीच में है, लेकिन ये पर्सन आपकी लाइफ में आना चाहते हैं, लेकिन मजबूरियां इनकी साफ दिखाई दे रही हैं। इन पर्सन की लाइफ में कुछ ऐसी बाउंडेशन है, कुछ ऐसे बर्डन है जिसकी वजह से ये इस वक्त नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है आपके साथ। अंदर से बहुत टूटे हुए दिख रहे हैं, अंदर से बहुत परेशान दिख रहे हैं, किसी भी चीज़ को सही ढंग से सोच समझ नहीं पा रहे हैं। आपको पाना चाहते हैं पास्ट के हमेशा, आ, क्योंकि आपका पास्ट गोल्डन था, पास्ट अच्छा था, कलरफुल था, उस पास्ट के बारे में सोचते रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यही एनर्जीज आ रही है इस वक्त कि ये पर्सन कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा परेशान है, आपके और अपने रिलेशनशिप को लेकर बहुत स्ट्रेस में है, मेंटली बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं, फैमिली में भी प्रॉब्लम्स है और यहाँ पर ये लीजिए Third party भी आ ही गई। तो इस, इसका मतलब है कोई ऐसा व्यक्ति इनके लाइफ से जुड़ा है, ठीक है, जो इनके ऊपर बर्डन बना रहा है और इस बर्डन की वजह से भी ये कहीं ना कहीं आपको क्लियरिटी नहीं दे पा रहे हैं। जबकि वेंट्स यहाँ पर ये कह रहा है कि इस पर्सन को कहीं ना कहीं आपको क्लियरिटी देना चाहते हैं, ये ये पर्सन आपकी लाइफ में आना चाहते हैं, आपके साथ भविष्य के सपने भी देखते हैं, ठीक है। तो लेकिन अभी इस वक्त इन्होंने अगर आपको ब्लॉक किया है तो ये रात में सोते नहीं हैं, ठीक है, क्योंकि इनको आपको अनब्लॉक करने का मन हो रहा है, लेकिन प्रॉब्लम्स यहाँ पर ये आ रही हैं क्योंकि अनब्लॉक की एनर्जीज होते हुए भी आपके साथ ये एनर्जीज शायद ही कनेक्ट कर रही हो। ऐसा रीज़न, एक तो Third party का पीछे से बहुत ही ज़्यादा कड़ा पहरा आप समझ लीजिए, जो कि इनके ऊपर हर वक्त घूमता रहता है, जिससे ये आपको अनब्लॉक करना चाहते हैं लेकिन अनब्लॉक नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि हर वक्त Third party इनके फ़ोन को चेक करना, इनकी हर एक्टिविटी पर चेक करना, ये चीज़ें Third party कर रहा है या कर रही हैं, ठीक है, जिसकी वजह से इनका मन होने के बाद भी कि आपसे क्लियरिटी करें, आपसे मिले, आपसे बात करें, वो नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से ये बहुत अधिक मात्रा में परेशान है। दूसरा, ये पर्सन और आपके बीच में आए दिन आर्ग्यूमेंट्स भी होती हैं, कहीं कहीं इस चीज़ को मैं देख रही हूँ नोकझोंक बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। कमिटमेंट किया था, शादी भी मतलब कहीं कहीं दिख रहा है कि आप लोग के बीच में एक अच्छा रिलेशनशिप है और आगे तक फ्यूचर में जाना चाहते हो। शायद आप या आपके पर्सन किसी चाइल्ड को भी टेक केयर कर रहे हैं, ये भी यहाँ दिखाई दे रहा है। तो काफ़ी सारी चिंताएं आपके पर्सन को इस वक्त सता रही हैं, जिसकी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा मेंटली तौर पर परेशान मुझे इस वक्त दिख रहे हैं, ठीक है। The moon का कार्ड यहाँ पर इनकी इमोशनल एनर्जीज को रिप्रेजेंट कर रहा है। लड़ाइयाँ बहुत पड़ी हैं इनकी लाइफ में, जो कि साफ तौर पर आप देख सकते हो। लड़ाइयाँ बहुत हैं, झगड़े बहुत हैं और कहीं ना कहीं काम पर इनका फोकस हो नहीं रहा है। और कुछ ऐसी भी चीज़ें यहाँ पर दिख रही हैं जैसे हेल्थ इश्यूज, इनको फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स, शायद आपने इनको फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स के लिए सपोर्ट भी किया होगा आई थिंक, तो वो चीज़ भी दिख रही है। आ, यहाँ पर मैं राशि बता देती हूँ। फ्यूचर है कि नहीं, डेफिनेटली इस कार्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पर मैं आपको बोलूँगी थोड़ा वेट कर लो, आएंगे ये, क्योंकि एनर्जीज यहाँ पर आने वाली इनकी दिख रही है, ठीक है। इनकी एनर्जीज यहाँ पर आने वाली दिख रही है, तो वेट करना पड़ेगा आपको, क्योंकि वेट आप करोगे तभी ये कनेक्ट होगी एनर्जीज, क्योंकि आ, इस वक्त कुछ ऐसे हालात हैं इनके जिसमें ये प्रॉपर तरीके से आपको आंसर नहीं दे पा रहे, लेकिन इनका कार्ड के अकॉर्डिंग ये आ, वापस लौटेंगे, ठीक है। तो मूव ऑन की जगह आपको वेट करना चाहिए कार्ड के अकॉर्डिंग, बाकी आपको जैसा ठीक लगे। फ्यूचर में आपका मिलन है, दिख रहा है, लेकिन एनर्जीज बहुत स्लो जा रही है। इनके और आपके बीच में डिस्टेंस आ चुका है Third party की वजह से, तो कहीं ना कहीं ब्लैक एनर्जीज हो सकती हैं, कंट्रोलिंग एनर्जीज तो साफ दिखाई दे रही हैं। दूसरा, आगे आने वाले ट्वेंटी डेज ऐसे हो सकते हैं जिसमें अत्यधिक चिंता हो सकती है, ओवर थिंकिंग बहुत हो सकती है, एक दूसरे को लेकर फीलिंग्स बहुत इमोशनल हो सकती हैं, ठीक है, अगले पंद्रह दिन में, बीस दिन, बीस दिन के अंतराल में, ठीक है। Third party बहुत एक्टिव है, जो कि यहाँ पर कहीं ना कहीं पूरा कंट्रोल और फोकस बनाकर उनके ऊपर रखे हुए हैं, जिससे ये निकलना चाहते हैं, ये चीज़ भी दिख रही है। राशियां यहाँ पर जो दिखाई दे रही हैं, तुला, कुंभ, कन्या है, लिब्रा है, सजिटेरियस है, कैप्रिकॉन है, वृश्चिक है, मीन है, है ना। अल्फाबेट मुझे जो दिखाई दे रहे हैं, आई सबसे पहले, आई के साथ ए भी दिख रहा है, एल, ओ, एच, ई है, के है, जे है, वाई है, एस है, वाई है, आर है एंड एन। तो ये अल्फ़ाबेट यहाँ शो हो रहे हैं। एंजल्स नंबर अगर आपको बार बार ट्रिपल थ्री दिख रहा है, टू टू दिख रहा है, या फिर 777 कई बार दिख रहा है, या फिर एक या दो बार दिख रहा है, तो कहीं ना कहीं आपसे रिलेटेड हो सकता है, इनको आपको एंजल नंबर है ये, ठीक है। दूसरा, आपके पर्सन का अगर आपको नाम दिख रहा है, हर जगह दिख रहा है, बार बार दिख रहा है, या सुबह के टाइम या उस टाइम पर जिस टाइम पर आप लोग बात करते थे उस टाइम पर अगर आपके पर्सन को आपको ज़्यादा याद आ रही है तो समझ लीजिएगा उस वक्त उनकी भी एनर्जीज आपके लिए बहुत तेज है, बहुत स्ट्रोंग है, इसीलिए आप लोग के बीच में इस वक्त एक दूसरे को लेकर एनर्जी जो है वो सेंडिंग रिसीविंग हो रही है, ठीक है, एनर्जीज की। नेक्स्ट फ्यूचर में चांसेस हैं, लेकिन ये इनका एक्शन जो है वो जिस दिन होगा उस दिन कमाल का होगा, ज़बरदस्त होगा। जिस Third party में ये फंसे हैं उससे बाहर आना चाहते हैं, इनकी एनर्जीज बहुत तेज़ी से मुझे दिखाई दे रही है। एंड यहाँ पर मैं ले लेती हूँ इनका एक मैसेज, और अगर आप मुझसे एनर्जीज चेक करवाना चाहते हैं अपने रिलेशनशिप की, अपने रिश्ते की, तो आप एनर्जी चेक करवा सकते हैं। आपको लगता है कि आप खुद की और अपने पर्सन की एनर्जीज बिल्कुल अकेले में चेक करवाएं, ठीक है, सेपरेटली चेक करवाएं, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं 9540119650। इस नंबर पर आपको सिर्फ मैसेज करना है, कॉल नहीं, केवल मैसेज के ज़रिए बात करनी है। जो छोटे मोटे इश्यूज आ रहे हैं वो यहाँ पर कहीं ना कहीं आगे के टाइम में लेट गो होते हुए दिख रहे हैं। विश आपकी पूरी होती हुई दिखाई दे रही है। पास्ट लाइफ कनेक्शन है, आपको लेकर पैशनेट बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, दिन रात इनके दिमाग में आपके लिए फीलिंग्स हैं। झगड़े कहीं कहीं बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, अगर आपके झगड़े कहीं कहीं बहुत ज़्यादा हो रहे हैं तो फिर Third party की एनर्जीज है या कुछ नेगेटिव साइन है जिसकी वजह से झगड़े हो रहे हैं आप लोग के बीच में, ठीक है। गिल्ट है आपके पर्सन को क्योंकि आपसे इन्होंने नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में आए या फिर आपसे रिश्ता तोड़ा, तो उसके लिए गिल्ट है। हीलिंग की एनर्जीज आ रही है, I think need to healing, I think aura clean, जिससे आपके रिलेशनशिप की एनर्जीज पॉजिटिव हो हीलिंग के बाद। So guys I hope so connect की होगी रीडिंग, कितना कनेक्ट किया है आप जरूर बताइएगा। And take care, bye bye.